और दोस्तों कैसे हो, मैं कौस्तुभ एंड आप देख रहे हो Kaustubh WiFi and Kaustubh WiFi channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज का जो वीडियो का टॉपिक है वो है WhatsApp Privacy Policy के ऊपर में है। तो वीडियो को पूरा अंत तक देखते रहिए, नहीं तो आपका जो WhatsApp का अकाउंट है वो डिलीट हो जाएगा, क्योंकि आज इस वीडियो में हम जो बात करेंगे आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो वीडियो को पूरा अंत तक देखते रहिए एंड आगे में हम पूरा डिस्कस करेंगे जो नया जो टर्म्स एंड कंडीशन है WhatsApp का उसमें क्या क्या है, तो आपको ये जानना पड़ेगा। तो वीडियो को पूरा अंत तक देखते रहिए, वीडियो को स्किप करेंगे तो आपको कुछ नहीं पता चलेगा। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ऑलराइट गाइस, welcome back. तो फर्स्ट हम बात कर लेते हैं WhatsApp में आप जब भी कोई भी मैसेज भेजते हो तो वो कैसे एंड यूज़र तक पहुंचता है। तो फर्स्ट आप कोई भी मैसेज टाइप करते हो एंड दोस्तों उसके बाद जब आप कोई भी मैसेज को सेंड करते हो जो एंड यूज़र तक पहुंचता है, तो वो मैसेज अगर अनडिलीवर रहता है तो वो मैसेज WhatsApp का जो सर्वर है वहाँ पे स्टोर रहता है। अगर वो मैसेज डिलीवर हो जाता है तो वो सर्वर से डिलीट हो जाता है एंड उसके बाद जो यूज़र है उसके पास वो मैसेज चला जाता है। तो ऐसे ही काम होता है। लेकिन दोस्तों अगर वो मैसेज अनडिलीवर रहता है, जैसे मैं बोल चुका हूँ, तो अगर वो मैसेज अनडिलीवर रहता है तो उस टाइम थर्टी डेज़ के लिए वो मैसेज WhatsApp का जो भी सर्वर है वहाँ पे स्टोर रहता है। तो ये एक नया पॉलिसी है WhatsApp का। तो नेक्स्ट जो है वो है एंड टू एंड एनक्रिप्शन, मतलब आप जब भी कोई भी मैसेज को सेंड करते हो तो आपका मोबाइल से जो एंड यूज़र है वहाँ तक एक एंड टू एंड कनेक्शन होता है। मतलब आपका जो भी मैसेज है बीच में कोई भी बंदा उसको पढ़ नहीं पाएगा, इंक्लूडिंग जो WhatsApp का टीम है, मतलब WhatsApp जो कंपनी है वो भी नहीं पढ़ पाएगा। तो ये है एंड टू एंड एनक्रिप्शन जो बहुत ही अच्छा है। तो दोस्तों नेक्स्ट जो पॉइंट है वो है डिवाइस। मतलब आप जिस टाइम अपना मोबाइल में WhatsApp इंस्टॉल करते हो तो उस टाइम आपका मोबाइल से WhatsApp क्या क्या डेटा कलेक्ट करता है, तो वो जानने के लिए आपको मैं पढ़ के बताता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख पा रहे हो, यहाँ पे पूरा सब सब लिखा है। This includes information such as hardware model, मतलब आपका जो भी मोबाइल का जो मॉडल नंबर है, कौन से मैन्युफैक्चरर है, वो पूरा WhatsApp को पता चल जाता है। उसके बाद यहाँ पे आपको लिखा है ऑपरेटिंग सिस्टम इंफॉर्मेशन, मतलब आपका जो भी मोबाइल है उसका जो ओएस है, मतलब कौन सा है, आईओएस है कि एंड्रॉयड है, वो पूरा पता चल जाता है WhatsApp को। उसके बाद यहाँ पे बैटरी लेवल है, मतलब आपका मोबाइल में उस टाइम कितना बैटरी परसेंटेज है। उसके बाद है सिग्नल स्ट्रेंथ, मतलब आपका जो नेटवर्क है उसका जो सिग्नल स्ट्रेंथ है वो कितना है। उसके बाद आता है ऐप वर्सन, मतलब आपका जो WhatsApp है उसका वर्सन नेम क्या है, वर्सन क्या है। एंड दोस्तों उसके बाद आता है ब्राउज़र इन्फॉर्मेशन, मतलब आपका जो मोबाइल में जो इंटरनेट ब्राउज़र है उसका जो इन्फॉर्मेशन, मतलब कौन सा वर्सन है, कौन सा मेकर है, वो पूरा पता चल जाता है। उसके बाद आता है मोबाइल नेटवर्क, मतलब आप कौन सी आईएसपी, कौन सा मोबाइल नेटवर्क कंपनी को यूज़ करते हो, कौन सा नेटवर्क है, फोर जी है, थ्री जी है। उसके बाद आता है कनेक्शन इन्फॉर्मेशन, मतलब मोबाइल का नंबर, मोबाइल ऑपरेटर, आईएसपी, मैं पहले भी बोल चुका हूँ। दोस्तों ये पूरा कलेक्ट करता है WhatsApp जिस टाइम आपने WhatsApp इंस्टॉल करते हो आपका मोबाइल में। एंड दोस्तों इसके बाद जो नेक्स्ट पॉइंट है वो है लोकेशन। मतलब आप जिस टाइम किसी को भी लोकेशन शेयर करते हो तो आपका जो लोकेशन है, मतलब आपका जो फिजिकल लोकेशन है वो WhatsApp को पता चल जाता है। लेकिन दोस्तों इस नया जो Privacy Policy है, टर्म्स एंड कंडीशन है, इसमें जो पूरा बताया गया है, आप अगर लोकेशन मतलब आपका जो फिजिकल लोकेशन है वो किसी को शेयर भी नहीं कर, तभी भी WhatsApp को पता चल जाता है, आईपी के जरिए आपका जो लोकेशन है वो पता चल जाता है। मतलब आपका जो फिजिकल लोकेशन है वो WhatsApp कलेक्ट कर लेता है आपका जो WhatsApp अकाउंट है उसमें से। तो दोस्तों नेक्स्ट जो पॉइंट है वो है WhatsApp का जो डेटा है वो फेसबुक के साथ WhatsApp शेयर कर रहा है। तो दोस्तों क्यों शेयर कर रहा है ये आप जानना चाहते हो। तो दोस्तों ये सिर्फ और सिर्फ एक ही कारण है, WhatsApp का जो भी डेटा है, मतलब WhatsApp यूजर का जो भी डेटा है वो फेसबुक के साथ शेयर कर रहे हैं क्योंकि एड्स आने के लिए। आपका जो भी WhatsApp है, मतलब आपका जो भी WhatsApp ऐप्स है उसमें आप कोई भी एड्स आपको देखने को नहीं मिलेगा। लेकिन इन फ्यूचर WhatsApp का जो न्यू टर्म्स एंड कंडीशन है, मतलब नेक्स्ट जो पॉइंट है उसमें WhatsApp ने पूरा बताया है कि WhatsApp अभी तक कोई भी बैनर एड्स नहीं लगाया है, लेकिन इन फ्यूचर WhatsApp इसके ऊपर भी काम करेगा। मतलब WhatsApp का जो इन फ्यूचर वर्जन आएगा, जो नेक्स्ट अपडेट आएगा, उसमें शायद एड्स रहेगा, तो उस टाइम WhatsApp का जो Privacy Policy है वो फिर से अपडेट करेगा। तो दोस्तों नेक्स्ट जो पॉइंट है वो है मिनिमम एज। मतलब फेसबुक में आप कोई भी अकाउंट करना चाहते हो तो वहाँ पे आपको पूछेगा कि आपका जो एज है वो कितना है। आप अगर मिनिमम एज आप पास नहीं होते हो तो उस टाइम आप फेसबुक में अकाउंट नहीं क्रिएट कर पाएंगे। तो ऐसे ही WhatsApp में भी डाला है कि आपका जो भी एज है वो 16 साल के ऊपर होना चाहिए, मतलब 16 साल होना चाहिए, तब आप WhatsApp का जो भी सर्विस है मतलब WhatsApp ऐप यूज़ कर पाएंगे। लेकिन दोस्तों आप अगर 16 साल से नीचे मतलब 15 साल है तो उस टाइम आप WhatsApp यूज़ नहीं कर पाएंगे। एंड दोस्तों नेक्स्ट एंड जो लास्ट पॉइंट है वो है बैन। मतलब आप कोई भी उल्टा सीधा काम करेंगे WhatsApp में, किसी को भी उल्टा सीधा फॉरवर्ड कर देंगे तो उस टाइम WhatsApp बिना बताए आपका जो भी अकाउंट है उसको बैन कर देगा। कोई भी नोटिफिकेशन नहीं आएगा तो आपको जो अकाउंट है वो बैन हो जाएगा। कोई भी नोटिफिकेशन नहीं आएगा, कोई भी ईमेल, कोई भी नोटिफिकेशन नहीं आएगा, आपका अकाउंट बैन हो जाएगा। तो कुछ दिन पहले मेरा जो अकाउंट था WhatsApp का, तो मैं कुछ भी नहीं किया था, अचानक मेरा जो अकाउंट है वो डिलीट हो गया था, मतलब डिलीट नहीं बैन हो गया था। मेरा बिजनेस अकाउंट था तो वो अकाउंट बैन हो चुका था। तो उसके बाद फिर से मैंने WhatsApp का जो मैसेंजर जो अकाउंट है उसमें फिर से लॉगिन किया। तो दोस्तों मैं आप सबको रिक्वेस्ट करूंगा, आप कोई भी उल्टा सीधा काम, कोई भी ऐसा न्यूज़ फॉरवर्ड मत कीजिए, नहीं तो आपका जो भी अकाउंट है वो बैन हो जाएगा। एंड एंड दोस्तों मैं और भी एक सजेस्ट करूंगा, जो नया जो टर्म्स एंड कंडीशन है वो आप अगर एग्री नहीं करते हो तो आपका जो भी अकाउंट है वो डिलीट हो जाएगा फरवरी मंथ में। तो आप अगर यूज़ करना चाहते हो, मतलब WhatsApp यूज़ करना चाहते हो, तो आपको वो टर्म्स एंड कंडीशन एग्री करना ही होगा। दोस्तों आज के लिए यही है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो अभी का भी लाइक कर दो, तो नीचे में कमेंट बॉक्स में लिख दो कैसा ये वीडियो लगा है आपको।
एंड अगर आपको वीडियो अच्छा नहीं लगा है तो भी आप कमेंट में लिखो तो कैसे हम मेरा जो वीडियो है उसको इम्प्रूव करूंगा। एंड दोस्तों आप अगर मेरे चैनल में नए हो तो अभी का भी सब्सक्राइब कर लो, नीचे में जो लाल बटन है उसको क्लिक करके आप सब्सक्राइब कर लो मेरे चैनल को, क्योंकि मैं जब भी कोई भी वीडियो अपलोड करूंगा सबसे पहले आपके पास पहुंच जाएगा। तो आज के लिए ये, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए बाय, Jay Hind Vande Mataram.